एलो फ्रेंक्स आप देख रहे हैं स्पोर्सार आपके साथ मैं हूँ अपूर मिश्रा ICC Under-19 वर्ल्ड कप का सबसे रोमांचक मैच ब्रिंस्पितिवार को खेला गया ये मुखाबला औस्टेलिया और इंग्लैंड की दो मजबूत टीमों के बेच हुआ जिसमें औस्टेलिया ने पचासफे ओवर की आखरी गेंज पर जीत दर्ज कर इंग्लैंड को टूर्नामेंट से बाहर करास्ता दिखा दिया इंग्लैंड ने पहले खेलते हुए साथ विकर्ट पर दो सो बावन नन बनाये थे जवाब में ग्रुप B के इस मुखाबले में औस्टेलिया ने दो विकेटों से बाजी अपने नाम कर ली अंडर 19 वर्ल कप में इस मुखाबले में औस्टेलिया ने टॉस जीत कर पहले गिन बाजी का फैस्टा किया इंग्लियाइन की टीम को ओपनर बेन चार्ल्स वर्थ और जॉर्डन कॉक्स ने शांदार शुरुवात दिलाई दोनोंने पहले विकेट के लिए सरसट रनों की साजेदारी की जवाब में औस्टेलिया को पहला जटका 19 सनों पर ही लग गया हलाकि इसके बाद सैम फैनिंग और कप्तान मेकेंजी हार्वे के बीच दूसरे विकेट के लिए 51 रनों की साजेदारी हुई फैनिंग के 31 रनों पर आउट हो जाने के बाद लेकान हैरने ने मोर्चा संभाला उन्होंने पैताले संग बनाए मेकेंजी के आउट होने से ये साजेदारी तूट गई आस्टेलियाई कप्तान ने आउट होने से पहले 65 रनों की पारी खेली उनके आउट होने के बाद मुकाबले में इंग्लैंड की वापसी हो गई और मैच आखरी ओवरों के रो मांच में जा पहुचा अब उस्टेलिया को आखरी तीन ओवरों में 40 रनों की दरकार थी तीम के लिए कोनोर, सुली, क्रीस पर थे इसके बाद 48 ओवर में सुली ने तीसरी और चौथी गेंद पर लगातार छक्के जड़ दिये और फिर पांच ओवी गेंद को चौके के लिए भेज कर ओवर में 22 रन पर टोड़ लिये इसके बाद 12 गेंदों पर 18 और आखरी 6 गेंदों पर टीम को चाहिए थे 10 रन पचासपे ओवर की पहली गेंद पर मर्फी ने एक रन बनाया फिर सुली ने सिंगल लिया तिरसी गेंद पर मर्फी ने चौका जड़ दिया चौथी गेंद पर उन्होंने एक रन चुरा लिया ओवर की पाचवी गेंद पर सुली ने दो रन लिये अब टीम को एक गेंद पर एक रन की तरकार थी जिसे हासिल करने में सुली को कोई परेशानी नहीं आई बीज गेंद उपर नबात 35 सनों की वैच विजई पारी खेलने से पहले कौनोर सुली ने इंग्लैंड के दो विकेट भी लिये थे इस शांदार प्रदर्शन के लिए उन्हें मैन ओफ दा मैच चुना गया तो आपको इस मैंच को लेकर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएगा